Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल का 2 नवंबर का मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके मॉर्निंग शिफ्ट के एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हरियाणा पुलिस से रिलेटेड पल पल के अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जीके के प्रश्न को जो है सॉल्व करने वाले हैं, उसके बाद आपको साइंस के प्रश्न सॉल्व करते हुए दिख जाएंगे, उसके बाद आपको इंग्लिश, फिर हिंदी, उसके बाद रीजनिंग और मैथ, लास्ट में जो आपको मैथ के प्रश्न सॉल्व करते हुए दिख जाएंगे। तो जीके का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि और राजदूत कौन है? तो देखिए वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि और जो राजदूत है ना, ये आपके टी एस त्रिमूर्ति हैं। तो ऑप्शन में आपका टी एस त्रिमूर्ति नहीं दिया हुआ है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र में भारत जो है ये अस्थायी सदस्य चुना गया है, और ये कितनी बार चुना गया है? तो ये आठवीं बार जो है भारत अस्थायी सदस्य चुना गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का जो दूसरा सबसे बड़ा देश है ना, ये आपका कनाडा है। तो ऑप्शन डी कनाडा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो ये रूस है। और भारत कितने नंबर पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से? तो ये सातवें नंबर पर है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर जनसंख्या की दृष्टि से बात कर ले तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो जनसंख्या में दूसरा सबसे बड़ा देश भारत है और पहले नंबर पे आपका चीन देश है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोकसभा और विधानसभा यानी असेंबली के निर्वाचित प्रतिनिधियों का जो है कार्यकाल कितना होता है? तो देखिए लोकसभा और विधानसभा बनने के लिए न्यूनतम उम्र 25 वर्ष होना चाहिए और इनके जो निर्वाचित प्रतिनिधियों का जो कार्यकाल होता है ना वो 5 वर्षों का होता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और बात कर ले राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो ये 6 वर्षों का होता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सज़ा की पुष्टि करने या फिर दोष सिद्धि को रद्द करने की उच्च न्यायालय की शक्ति ये जो है किसकी तहत आती है? तो देखिए ये जो आपका आईपीसी से जो है क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए सज़ा की पुष्टि करने या फिर दोष सिद्धि को रद्द करने की उच्च न्यायालय की जो शक्ति है ना, ये आपका सीआरपीसी की धारा 368 अड़सठ के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वास्थ्य हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ की जो है विशेषीकृत एजेंसी है? तो देखिए स्वास्थ्य हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ का जो विशेषीकृत एजेंसी है यह आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन है, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो देखिए प्रायद्वीपीय पठार की जो सबसे ऊंची चोटी है ना वो आपका अनाई मुडी है। तो अनाई मुडी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और देखिए बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट करके बोलते हैं कि सर मेरा ये पेपर नहीं आया था, तो मैं आपको बता दूं कि आपके जो है टोटल चार पेपर आ रहे हैं। तो अब ये जो पेपर है ना ये मैं पेपर आपको सॉल्व करवा रहा हूँ, हो सकता है आपके एग्जाम में ये पेपर नहीं पूछा गया होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा यानी I N S T C को जो है कौन जोड़ सकता है? तो देखिए ये जो I N S T C है ना ये जो है मुंबई से मॉस्को को जोड़ सकता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भूकंप की तीव्रता ये जो है किसके द्वारा मापी जाती है? तो देखिए भूकंप की जो तीव्रता है ना ये आपका रिक्टर स्केल के द्वारा मापा जाता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना ये दयानंद सरस्वती है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं दयानंद सरस्वती 1875 में जो है इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। और यह नारा किसने दिया था? वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो का जो नारा है ना ये दयानंद सरस्वती ने दिया था। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और आपको कमेंट करके जवाब देना है कि राजा राम मोहन रॉय ने जो है किसका जो है स्थापना किया था, ये जो आपको कमेंट करके जरूर जवाब देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि वर्ष 1990 में अपनी स्वतंत्रता की घोषणा करने वाले 15 सोवियत गणराज्यों में से पहला कौन था? तो देखिए 15 सोवियत गणराज्यों में जो पहला था ना ये आपका लिथुआनिया था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि झूमिंग कृषि पद्धति ये जो है कहाँ अपनाई जाती है? तो देखिए ये जो झूमिंग कृषि पद्धति है ना ये आपका भारत में अपनाया जाता है। और भारत में कहाँ पर है? तो ये आपका ईस्टर्न स्टेट में अपनाया जाता है। तो भारत आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि चीन में नए आर्थिक सुधार ये जो है कब लागू हुए थे? तो देखिए चीन में जो नए आर्थिक सुधार है ना ये आपके 1978 में लागू हुए थे। तो 1978 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि चार्ल्स हाटन कुले ने अपनी पुस्तक सोशल ऑर्गेनाइजेशन में प्राथमिक समूह शब्द ये जो है किस वर्ष गठा था? तो देखिए चार्ल्स हाटन कुले ने अपनी पुस्तक सोशल ऑर्गेनाइजेशन में जो प्राथमिक समूह का जो शब्द है ना ये आपका 1909 में गठित थे। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और एक विशेषता मैं ये बता दूं कि 1909 में ही जो है मार्ले मिंटो सुधार इसी वर्ष आया था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को पुनर्नामकरण करके जो है ये किस रूप में किया गया है? तो देखिए राजीव गांधी का जो नया नाम जो है ना ये मेजर ध्यानचंद अवार्ड किया गया है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि मेजर ध्यानचंद को जो है हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था और इनके जन्मदिन पर ही जो है भारत में 29 अगस्त में खेल दिवस मनाया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि मत्स्य महाजनपद की राजधानी का नाम क्या है? तो देखिए आप 16 महाजनपद है जिनकी राजधानियाँ आप जो है देख कर जाइएगा अगले शिफ्ट के लिए। तो मत्स्य महाजनपद की जो राजधानी का नाम था ना, तो ये विराट नगर का था, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बात कर ले मथुरा किसका था, तो ये सूरसेन का था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर मैं बात कर लूँ वैशाली की, तो वैशाली जो था वो बज्जी का था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या होती है? तो देखिए यहाँ पे निर्वाचित सदस्यों का पूछा गया है, तो लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की जो अधिकतम संख्या होती है ना वो 545 होता है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि समष्टि अर्थशास्त्र चर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए ये जो आ, समष्टि अर्थशास्त्र चर जो है ना ये आपका कौन सा है? व्यक्तिगत मांग है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारतीय राष्ट्रपति पर संसद द्वारा किस अनुच्छेद के तहत जो है महाभियोग चलाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा जो आ, किस अनुच्छेद के अकॉर्डिंग महाभियोग चलाया जा सकता है, तो ये आपका अनुच्छेद है इकसठ के अंतर्गत जो है वो चलाया जा सकता है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि हरियाणा में ICR Indian agriculture research institute क्षेत्रीय केंद्र ये जो है कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका हिसार में स्थित है, तो ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि आयुष्मान भारत योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला जो आयुष्मान भारत योजना को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी PMJY भी कहते हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर भारतीयों की सहायता करने के पर जो है ये लक्षित है जिन्हें स्वास्थ्य देखभाल सुविधा की आवश्यकता है। तो ये तो आपका कथन सही दिया हुआ था। दूसरे कथन की बात कर ले तो योजना प्रत्येक परिवार को प्रतिवर्ष पाँच लाख का जो है कवर प्रदान करता है, तो ये भी जो आपका सही दिया हुआ था। तो ऑप्शन बी जो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, यानी दोनों कथन ही जो आपका सही दिया हुआ है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भावनी पटेल पटेल ये जो है आ, कौन से खेल से संबंधित है? तो देखिए ये जो भावनी नाबेन पटेल है ना ये आपका टेबल टेनिस खेल खेलती है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि मौद्रिक नीति समिति के पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो देखिए मौद्रिक नीति समिति के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं ना ये आरबीआई के गवर्नर होते हैं, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा United Nations Human Rights Council का एक सदस्य नहीं है? तो देखिए कौन सा देश जो आपका United Nations Human Rights Council का सदस्य नहीं है, तो ये आपका यूएसए यानी अमेरिका जो है सदस्य नहीं है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो हम लोग साइंस के प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं, तो पहला क्वेश्चन आया था कि बेकर प्रक्रिया में इथाइंस में जो उपचयन की प्रक्रिया P D C L two द्वारा उत्प्रेरित होता है, यानी इथाइन की बात कही गई है, तो इथाइन में आपका क्या होता है कि ट्रिपल बॉन्ड होता है, तो इथाइन में उपचयन की जो प्रक्रिया पी डी सी एल द्वारा उत्प्रेरित क्या होता है, तो इथेनॉल होता है। तो ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट, सॉरी इथेनॉल नहीं होगा, यहाँ पे इथेनॉल होगा, ठीक है। ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि बायोगैस कौन सा गैस जो उत्पन्न नहीं करता है, तो देखिए बायोगैस जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, हाइड्रोजन, ये सब जो गैस है आपका उत्पन्न करता है, लेकिन नाइट्रोजन गैस जो उत्पन्न नहीं करता है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा पॉलीसेकेराइड पौधे द्वारा बनाया जाता है, तो देखिए पॉलीसेकेराइड पौधे द्वारा जो है ये आपका स्टार्च बनाया जाता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि एक विद्युत आयरन का उष्मन तत्व ये जो है किसका बना होता है, तो देखिए एक विद्युत आयरन का जो उष्मन तत्व है ना, ये आपका नाइक्रोम का बना होता है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि तंत्रिका ऊतक की मूल इकाइयाँ क्या होती है, तो देखिए तंत्रिका ऊतक की जो मूल इकाइयाँ हैं ना, एक तो आपका न्यूरॉन्स होता है, एक आपका नेफ्रॉन होता है, तो न्यूरॉन्स आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा सोरोसिस यानी कंपोजिट फल का उदाहरण है, तो देखिए कंप्यूज कंपोजिट फल का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार से जो छोटे-छोटे छिद्र में रहते हैं, तो ये आपका कौन सा है, तो कटहल जो है ये कंपोजिट फल का उदाहरण है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पक्षी विज्ञान का संबंध अगर पक्षी से है तो हृदय विज्ञान का संबंध किससे होगा, तो ये आपका हृदय से होगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि विसरण द्वारा जल की गति को क्या कहते हैं, तो देखिए विसरण द्वारा जो जल की गति होती है ना, इसे ऑस्मोसिस कहा जाता है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवन की बात कर ले, पारासिल को विद्युत अपघट का एक मिश्रण क्या है, तो इसको इंग्लिश में भी आप देख लीजिए क्या कहा जाता है। तो देखिए the electrolyte of mercury cell is a paste of, तो ये आपका जो है क्या होता है, तो मरकरी ऑक्साइड एंड कार्बन होता है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निद्रा रोग ये जो है किसके द्वारा होता है, तो देखिए ये जो निद्रा रोग है ना, ये आपका ट्रिपेनोसोमा परजीवी के कारण होता है, तो ऑप्शन सी ट्रिपेनोसोमा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि पर्यावरण आंत्र विकृति ये जो किसको प्रभावित करती है, तो ऑप्शन में क्वेश्चन में ही आपका छुपा हुआ है कि आंत्र विकृति ये जो आपका आंते को प्रभावित करता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एक आपका न्यूमेरिकल से आया था कि एक तरंग को y जो है आपका यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ था दर्शाया जाता है, जहाँ x और y में जो है आपका t सेकंड में है, तो तरंग की आवृत्ति पूछी गई थी, यानी जो आपका फ्रीक्वेंसी पूछा गया था। तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है कि वन बाई टाइम पीरियड होता है। तो यहाँ से आपको जो है क्या सिंपली निकाल लेना था, इसका फॉर्मूला क्या होता है कि y इक्वल टू हमारा क्या होता है कि ए कॉस, मैं आपको लिख के बता देता हूँ, A cos two pi T by T होता है minus two pi by lambda होता है, ठीक है। तो ये जो फार्मूला होता है और इस फार्मूला पे पुट करके जो आप फ्रीक्वेंसी इजीली निकाल लेते हैं और इसका जो आंसर आएगा ना वो फोर बाई फाइव पर सेकेंड होगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो हम लोग कंप्यूटर के प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। कंप्यूटर का आपका पहला क्वेश्चन आया था, स्पूल का जो फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए स्पूल का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये साइमल्टेनियस पेरिफेरल ऑपरेशन ऑनलाइन होता है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि fill in the blanks large domain नाम, मेटा टैग, मैरिडिंग, फ्रेमिंग, लंगिंग, ये जो आपके किससे संबंधित है, तो ये सब जो है ये आपके कॉपीराइट से संबंधित है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मेल मर्ज में किसका प्रयोग जो है एक सामूहिक मेल करने के लिए, पते बनाने के लिए होता है, तो ये किसका होता है, तो ये लेबल्स का होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक विशेष अवस्था से जुड़ी भूमिकाओं का एक सारणी क्या होता है, तो ये आपका भूमिका सेंट होता है, सेट होता है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एक्सेल में कई प्रकार होते हैं जो प्रयोक्ता को मानों का मूल्यांकन करने और उसके परिणाम स्वरूप निर्णय लेने देते हैं। ये प्रकार ये आपके क्या कहलाते हैं, तो ये लॉजिकल प्रकार कहलाते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि फिल इन द ब्लैंक्स एक प्रोग्राम है और यह जो प्रोग्राम का भाग है जो सुप्त रहता है जब तक कि प्रोग्राम लॉजिक का एक विशिष्ट भाग सक्रिय नहीं कर दिया जाता है, तो ये लॉजिक बॉम्ब एक प्रोग्राम है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि डाटा का पहला अस्तित्व जानने के लिए ये जो किस बटन पर क्लिक किया जाता है, तो देखिए डाटा का पहला अस्तित्व जानने के लिए जो है आप फाइंड नेक्स्ट का जो है वो क्लिक करेंगे, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब जो हम लोग इंग्लिश के प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। इंग्लिश का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि blank fill in the blanks दिया था और मोस्ट इफेक्टिव वर्ड आपको चुनना था, तो Anushka requires grace patient to teach and handle little children who are naughty, यानी जो who are जो नॉटी बच्चे होते हैं ना उसको कैसे हैंडल करेगी अनुष्का रिक्वायर, तो पेशेंस रखना चाहिए, तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि फ्रेजल वर्ब चुनना था, I shall keep nothing from you, तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर आएगा ना 92 में वो आपका बैक आ जाएगा, बैक यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका अल्टरनेटिव वर्ड्स चुनना था, तो यहाँ पे दिया हुआ था to isolate, to separate from others, तो इसका मतलब क्या होता है कि दूसरों से अलग कर देना होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका क्या होगा, तो सेग्रीगेट होगा, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था कि choose the right synonym of the credence का जो है राइट सिनोनिम चुनना था, तो देखिए क्रीडेंस का मतलब क्या होता है कि भरोसा या फिर विश्वास होता है, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो आपका क्या आ जाएगा, तो ऑप्शन जे देखिए यहाँ पे क्या है भरोसा, तो ट्रस्ट आपका ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 95 में आपका जो है अप्रोप्रिएट एडजेक्टिव चुनना था, five boys stood in a row, तो यहाँ पे ईच जो आपका यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो हम लोग हिंदी के प्रश्न को देख लेते हैं, राधा गाती और मीरा नाचती है, यह जो आपका संयुक्त वाक्य दिया हुआ था और इसमें जो आपको मिश्र वाक्य में बदलना था, तो देखिए इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो आपका क्या होगा, मिश्र वाक्य में जब राधा गाती है तब मीरा नाचती है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। पूर्ण भूतकाल ये जो है किसे कहते हैं, तो देखिए पूर्ण भूतकाल जो है ये क्रिया के जिस रूप में बहुत समय पहले कार्य के समय होने का बोध हो उसे जो है पूर्ण भूतकाल कहा जाता है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि फिल इन द ब्लैंक्स, वह शास्त्र है जो भाषा के शुद्ध रूप का जो है ज्ञान का है और भाषा को अस्थायी एवं मानक रूप प्रदान करता है, तो ये आपका कौन करता है, तो ये आपका जो है व्याकरण करता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अग्नि, जल, कोकिल और सूर्य, ये शब्द जो है किसके उदाहरण है, तो देखिए अग्नि, जल और कोकिल और ये जो सूर्य है ना ये आपके तत्सम शब्द के उदाहरण है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आमरण, आजम, आजीवन आदि ये सब जो आ, किस प्रकार के उपसर्ग हैं, तो ये आपके संस्कृत के उपसर्ग हैं, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सभी क्वेश्चन को मैंने सॉल्व कर लिया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा इसी तरह का कंटेंट पाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.